नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel wealth saga twenty first of June two thousand twenty four। आज है फ्राइडे का दिन, इस वीक का लास्ट ट्रेडिंग सेशन और गिफ्ट निफ्टी ट्रेड कर रहा है 11 पॉइंट्स प्लस। लेकिन दोस्तों इंटरेस्टिंग चीज़ हमको दिखाई पड़ रही है डाउ जोन्स के फ्यूचर्स में। डाउ जोन्स प्रेजेंटली ट्रेड कर रहा है दोस्तों, मॉर्निंग में ही साढ़े चार सौ पॉइंट्स के आसपास पॉजिटिव ओपनिंग शो कर रहा है। Reason is not known to me. फिलहाल दोस्तों बात करें एशियन मार्केट्स की तो मिक्स क्यूज दिखाई पड़ रहे हैं with slightly negative bias. I want your attention to be drawn towards the level at which Gift Nifty is trading, which is 23,600 plus levels. कल की क्लोजिंग के हिसाब से सिर्फ 30-40 पॉइंट्स की पॉजिटिव ओपनिंग ही एक्सपेक्ट करनी चाहिए। लेकिन डाउ जोन्स में क्या चल रहा है I actually do not know. फिलहाल निफ्टी बैंक और निफ्टी फिफ्टी में कल के दिन मार्केट एग्जैक्टली उसी लेवल पर क्लोज हुई थी जिस लेवल पर कल के दिन ओपनिंग हुई थी। लेकिन आज के दिन स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन काफ़ी सारा दिखाई पड़ सकता है, आगे डिस्कस करेंगे। टॉप गेनर्स के बारे में बात करें तो कल के दिन आ, आ, जितने भी stocks थे with respect to agriculture theme and specifically बोलें तो फर्टिलाइजर थीम के stocks में अच्छी खासी आग लगी हुई थी, लीड कर रहे थे। अगर आप देखें तो Chambal fertiliser which was almost almost on the upper circuit of 20%, G N F C almost 10%, India cement, City Union Bank were the other top gainers. Top losers के बारे में बात करें जहां पर धुलाई दिखाई पड़ रही थी, लीड कर रहा था P F C which was almost three and half percent down. Although P F C में आज के दिन पॉजिटिव न्यूज़ है, आगे डिस्कस करेंगे। हीरो मोटोकॉर्प ढाई परसेंट के आसपास डाउन था। Vodafone Idea, Godrej Consumers were the other top losers. बात करें कमोडिटी सेशन की तो दोस्तों गोल्ड में तेज़ी बरकरार है और सिल्वर ने फिर से अपनी तेज़ी को रीगेन कर लिया है। Precious metals like gold almost 72.5 thousand पे ट्रेड कर रहा है, सिल्वर 91.5 थाउजेंड पे। क्रूड और नेचुरल गैस में भी माइनर सी तेज़ी दिखाई पड़ी, लेकिन हाँ नेचुरल गैस में there was slight amount of profit booking. बात करें दोस्तों इंडियन रुपी के बारे में, इंडियन रुपी में लगातार वीकनेस चल रही है अगेंस्ट डॉलर और इस समय लाइफ टाइम लो के आसपास चल रहा है इंडियन रुपी 83.65। अगर आप देखें तो ये सीधे सीधे 84 की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई पड़ रहा है। एक समय था जब 73, 74, 75 सोचते थे हम लोग, अब ये 84, 85 की तरह अपना रुपी बढ़ता हुआ दिखाई पड़ रहा है। इसके अलावा Indian rupee was looking slightly stronger against euro, Great Britain pound, Japanese yen, but जिस तरह की स्ट्रेंथ यूएस डॉलर में आ रहा है that is surprising. इसी कारण दोस्तों हमें फार्मास्यूटिकल stocks और IT stocks पे नज़र रखनी चाहिए। I have been reiterating time and again constantly. फिलहाल दोस्तों बात करें हम लोग निफ्टी फिफ्टी के बारे में तो निफ्टी फिफ्टी में 51 पॉइंट्स की तेज़ी थी कल के दिन और क्लोजिंग हुई थी 23,567। इंपॉर्टेंट लेवल 23,600 ब्रीच करता है 100 पॉइंट्स। नीचे के लेवल पर 23,450 is an important support level. In fact 23,500 एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है और 23,450 ब्रीच करता है तो अगर आपको 100 पॉइंट्स मिलेंगे।
वहीं निफ्टी बैंक के बारे में बात करें तो कल के दिन भी हम लोग इस कयास में बैठे थे कि 51 300 अगर ब्रीच किया तो फिर काफ़ी तेज़ी से गिरावट होगी, लेकिन ultimately it did not break. So keep an eye on 51 500 level, breach करता है तो 51 300 it will act as a major support level, तो और आपको 200 पॉइंट मिलेंगे। ऊपर के लेवल दोस्तों ये जो है इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, that is 51 950 to 52,000 levels. तो इस रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट के बाद ही कोई बड़ा डायरेक्शनल अपसाइड का मूव आपको एक्सपेक्ट करना चाहिए। कल के दिन एफ I ने सेलिंग करी 325 करोड़ की, डी I की तरफ से बाइंग थी 415 करोड़ वर्थ ऑफ stocks की। अच्छा, अगर बात करें जो स्टॉक stocks कल के दिन बैन में थे, प्रिसाइजली सेम stocks आज के दिन भी बैन में है, no change at all. Hindustan copper, India cement, Balrampur Chini, Chambal fertiliser, H L and tower, P E L and SAIL, इनमें ना तो कोई आप फ्रेश ऑप्शन बाइंग कर सकते हैं और ना ही कोई fresh option writing. Good news के बारे में बात करें तो फंड रेजिंग की न्यूज़ है प्रेस्टीज स्टेट में और एमी ऑर्गेनिक्स में, इन stocks पे आप नज़र रख सकते हैं। सेंसेक्स में कुछ रेजिग हो रहा है। सेंसेक्स जो कि 30 stocks का, 30 stocks का एक इंडेक्स है, 30 लार्ज कैप, मतलब जो इंडिया के सबसे बड़ी कंपनीज है मार्केट कैप की 30 कंपनीज, उसका कॉम्पोजिशन है, उसका इंडेक्स है सेंसेक्स विद ड्यू वेटेज। उसमें अडानी पोर्ट और ट्रेंट शामिल किए जा रहे हैं क्योंकि इनकी मार्केट कैप ऑलमोस्ट टॉप पहुंच गई है इंडिया में। अच्छा, कुछ हद तक फंडामेंटल्स देखते हैं, जो फंडामेंटल्स देखने वाले अच्छे स्टॉक होते हैं उनको निफ्टी फिफ्टी में शामिल करते हैं। और सेंसेक्स में market cap, top market cap, okay. Rate gain, rate gain में Axis mutual fund, Morgan Stanley, ICICI mutual fund ने nine point five lakh shares buy किए हैं। So this is what you should be aware. Time Technoplast दोस्तों जिनको पता नहीं है उनको बता देना चाहते हैं, ये कंपनी मल्टीफेरस बिजनेस में काम करती है और अभी इसको हाइड्रोजन सिलेंडर का, आ, का लाइसेंस मिल गया है पीसो के द्वारा। अब पीसो क्या है? पीसो वो संस्था है जो कि एक्सप्लोजिव्स का लाइसेंस प्रोवाइड करती है, पीसो। बाकी अगर आप चाहें तो इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। फिलहाल PESO stands for petroleum and explosive safety organisation, जो कि लाइसेंस प्रोवाइड करती है, जो कि आप देखते हैं ना फ्यूल वाले ट्रक होते हैं, सीएनजी के जो ट्रक्स होते हैं, उन सभी को जो लाइसेंस मिलता है वो सारा का सारा पीसो की तरफ से मिलता है। तो लाइसेंस गिविंग ऑर्गेनाइजेशन है। इसके अलावा you can focus on some more stocks जो, जो कि सेंसेक्स से एग्जिट कर रहे हैं। कुछ I P Os दोस्तों चल रहे थे इस समय। डी डेवलपमेंट का I P O eight point nine time subscribe हुआ है on day two. M E fin trade का I P O subscribe हुआ eleven point six three times और स्टैनली लाइफ का I P O आज के दिन ओपन हो रहा है। सेंसेक्स से कुछ स्टॉक निकल रहे हैं जिसमें कि डिवीज लैब और विप्रो आउट हैं, तो अडानी पोर्ट और ट्रेंट अंदर जा रहे हैं और डिवीज लैब और विप्रो बाहर हो रहे हैं। एस्टर के बारे में बात करें तो Olympus Capital is going to sell stock stocks और stake worth rupees one six seven zero crore. Aster DM पे आप नज़र रख सकते हैं। एस्टर ने बेहतरीन रिटर्न बना के दिए हैं दोस्तों हम लोगों को, और ऊपर के लेवल पर थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आना लाजमी है।
Anchor lock in period over हो गया है मुथूट माइक्रो फाइनेंस का, तो थोड़ा सा वहाँ पर लिक्विडिटी का प्रेशर दिखाई पड़ सकता है, क्योंकि कुछ लोग हैं, कुछ एंकर इन्वेस्टर्स होंगे जो कि उससे एग्जिट करना चाहेंगे। तो एंकर इन्वेस्टर जब एग्जिट करते हैं तो लिक्विडिटी बढ़ जाती है, लिक्विडिटी बढ़ जाती है तो स्टॉक के प्राइस में थोड़ा सा फॉल होना एक्सपेक्टेड रहता है। टेलीग्राम चैनल दोस्तों ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर सकते हैं, सर्च करें Wealth Saga original and you can be part of our family. And apart from that, if you want to join us for life time and that too absolutely free of cost, उसके भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। You can open free demat account. सीखना चाहते हो तो कोर्सेज के लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। तो आज फोकस कहाँ करना है, फोकस करिए IT stocks पे, क्योंकि मैंने आपको बताया कि अगर डॉलर इंप्रूव होगा तो उसका सबसे बड़ा बेनिफिट मिलेगा IT stocks को और मिलेगा फार्मा stocks को। कीप एन आई ऑन पीएफसी, क्योंकि उसमें इस प्रकार की न्यूज़ आ रही थी कि शाहपुर जी पालोनजी को जो उन्होंने उन्होंने लोन दे के रखा है, तो पीएफसी ने क्लैरिफाई किया है कि उनको लोन नहीं दिया है। सो आज के दिन पीएफसी में आपको पॉजिटिव मोमेंटम की एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए। सेंसेक्स रीजिक के सेंसेक्स रीजिक के जो stocks मैंने भी डिस्कस किए हैं उन पर भी आपकी नज़रें होनी चाहिए। So that's all from my side friends, thank you so very much. Wish you all a very happy trading session because it happens to be an important day today. Bye bye for now.